जहें दोस्तों बंदे मातरा देखिए जब हम एक सब्वे समाज में रहते हैं तो आप हर एक काम अपने फायदे के लिए अपने सौार्थ के लिए नहीं करते हैं काम ऐसे होते हैं जो कि आप निसौार्त भाव से भी करते हैं ठीक ऐसा है मूवी के मामले में भी होता है हर एक मूवी पैसा कमाने कę लिए नहीं बनती है लेकिन हां कई बार दुख जरूर होता है जब कोई अच्छी मूवी आती है सोशल इशू पर मूवी आती है या फिर किसी ऐसे टॉपिक की मूवी आती है जो कि आपको सचाई से वाकिफ करवाती है और वो मूवी नहीं चल पाती है तो दुख जरूर होता है नवही रॉकेट्री मूवी जो आई है मतलब आर माधवन जिसमें की नमी नायरान के रोल में देखने वाले हैं जो कि एक बहुत बड़े साइन्टेस्ट है अब जाहिर सी बात है इस मूवी को लेकर काफी ज़्यादा बज क्रियेट हो चुका था क्योंकि एक तो इसका टॉपिक और दूसरा आर माधवन ने जिस तरह से इस रोल में अडापटेशन किया था खुद का वो ट्रेलर में देखकर हर कोई चौक गया था बाद में शारुक खान का कैमियो की जब बात सामने आई तो वो और भी ज़्यादा उसके लिए एक बस क्रियेट करने वाली बात थी लेकिन ये उन मूवीज में से एक है जिस मूवी को आपको देखना चाहिए और बिना फायदे नुकसान के सोच के देखना चाहिए क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है इन मूवीज में कि ये मूवी आपको कुछ न कुछ अपने इतिहास के बारे में बता के जाएंगे और ऐसी मूवी जब पैसा नहीं कमा पाती हैं बॉक्स ओफस पर तब जरूर दुख होता है हला कि ये मूवी OTT पर काफी successful होगी थेटर्स में कैसा रन करती है ना वला समय बता ही देगा आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं रॉकेटरी के बारे में और जो कि वाकई में काफी उम्दा मूवी है रिवियो को देखने के बाद आप भी समझ पाएंगे कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए क्योंकि जो दूसरी नैशनलिस मूवी जाती है ना जिसमें कि मार धार मसाला होता है ये मूवी उनसे वाकई में काफी अलग है और आर्मादवन का यब तक का मुझे सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस लगा है और मूवी मेकिंग के मामले में मुझे ऐसा लग रहा है कि अब वो भी काफी बड़े धुरंदर होते जा रहे है सिनमा की बात करें तो इसको यूही समाज का आईना नहीं कहा जाता कुछ फिल्में ऐसी आती हैं जो कि आपको अंदर तक जखजोर कर रख देती है ऐसी फिल्में कहीं न कहीं आपकी जिन्दगी उपर एफेक्ट जरूर पड़ता है ये बात अगर फिल्म रॉकेट्री दे नंबी इफेक्ट को लेकर कही जाए तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा आर्मादवन एक ऐसे फिल्म लेकर आए हैं जो हमें रोक कर सोचने के लिए मजबूर कर देती है रॉकेट्री दे नंबी इफेक्ट को देखना उन पलों को बार-बार जीने जैसा है जिसका कि आपके या मेरे जीवन में लंबे समय से आप इंदजार कर रहे होंगे फिल्म पद्मुशन सम्मान से सम्मानित रॉकेट वग्यानिक नंबी नाराइन के जिन्दगी पर राधारी थे एक ऐसे महान वग्यानिक जिसने रॉकेट साइंस की दुनिया में भारत को उचा उठाने के लिए अपना सब कुछ दाओं पर लगा दिया इसके मदले में उन पर देश से गद्दारी करने का ठपा लगा दिया जाता है आरमादवन ने इस कहानी को परदे पर जीवन्त करने को हिश करी है जो शायद आपके भी रोंग्टे खड़े कर देगी इस फिल्म में आरमादवन ने इंदर देशन में डेब्यू किया है फिल्म की खास बात यह है कि इसे दो भागों में बाटा गया है पहले हिस्से में नम्मी राइलान के उपलब्दियों और देश के स्पेस विग्यान में उनकी योगदान को दिखाता है तो ही दूसर भाग में अन्या है कि खिलाफ उनकी लड़ाई को दर्शाय गया है इन दोनों ही इस्सों में एक चीज़ कॉमन है जुनून वास्ता में फिल्म रॉकेटरी देनम्बर इफेक्ट उन सभी जुनूनी लोगों की कहानी है जो अपने हुनर को अपना होसला बनाते है घर परिवार को नवी चावर कर देते हैं फिल्म उन लोगों की भी कहानी है जिने उपर जाता देख उनके आसपास के लोग ही पीठ में छूरा भोग देते है कहानी की बात करने तो फिल्म में दिल्चसबात यह है कि इसमें बॉलिवूड के बाच्चा यानि शारुक खान भी है वो एक इंटर्वियोर की भूमिकाम है इस फिल्म की पूरी कहानी बैक्ग्राउंड में नम्मी नरायन अभीनित शारुक खान को अपनी कहानी सुनाते है जिसके साथ कहानी आगे बढ़ती जाती है फिल्म के शुरुआत में ही नम्मी नरायन रॉकेट साइंस तकनीक बेचने के जूटे आरोग की ख़बर सामने आ जाती है बस यहीं से सलसला शुरू होता है रॉकेटरी दे नम्मी एफेक्ट शुरू हो जाती है नम्मी नरायन की जवानी से एक होनरबंद वैग्यानी की प्रतिबा को विक्रम सारभाई पहचानते हैं एपी जब्दुलकलाम भी उनका साथ देते है दुनिया की बेस सिशन संस्थानों में से एक प्रिंस्टन युनिवरस्टी में नाम भी पढ़ने जाते हैं नासा में नौकरीब आते हैं लेकिन देश के लिए वे नासा को छोड़ देते हैं स्कॉटलेंड से 400 पाउंड के स्पेस उपकरन फ्री में ले आना फ्रांस से तकनीक सीख कर उनसे बहतर रॉकेट इंजन मनाना अमेरिका के विरोध के बावजूद रूस से क्रायोजनिक इंजन के पार्ट लाना सब कुछ फिल्म में शामिल है नंबी उब ग्रहों को अंतरश में ले जाने वाला रॉकेट विकसित करते हैं रॉकेट का नाम है वी आई एस सफल टेस्टिंग के वाद नंबी अपने गुरू के नाम का जो के लेटर रहता है उसको जाकर बीच में लिख देते हैं इसके वी और आई के बीच में के पड़ जाता है और रॉकेट का नाम विकस हो जाता है विकास ये विकास रॉकेट ही आज तक इसरों से भीजे जाने वाले उप ग्रहों को अंतरिश में ले जा रहा है हलाकि कहानी मोडता वा जाता है जब उन पर रॉकेट साइंस तकनीक बेचने के जूटे आरोप में उनको गिरफतार कर लिया जाता है उनने थर्ड डिग्री दे दिया जाता है उनके हाथ से चाय का कप गिरा दिया जाता है उनके परिवार को तिरसकार की नजरों से देखा जाता है माधवन अकेले ही सिस्टम से जूज रहे होते हैं ठीक वैसे ही जैसे कभी नम्मी नेरान खुद को बेगुना साबित करने के लिए सिस्टम और नयाय पाले कासा जूज रहे थे फिल्म में उन्नी का किरदार बेहद महतवपूर्ण दिखाई पड़ता है जो फ्रांस में नम्मी नेरान के प्रोजेक्ट को सफल बनाते हैं लेकिन इसी प्रोजेक्ट के बीच में उनका इकलोता बेटा मर जाता है ये बात नम्मी जानते हैं लेकि उन्नी उन्हें बेरहम क और फिल्म का हैप्पी एंडिंग हो जाता है और माधवन ने वास्ता में जबर्दस निर्देशन किया है फिल्म में दंदार डायलोग्स हैं उन्होंने परदे पर एमोशन को सजीव कर दिया है फिल्म में हूमर भी शांदार है जब नमीन अरेंड को रॉकेट साइंस तकनीक बेचने के जुटे आरों में ग्रफसार किया जाता है उस वक्त उनके और उनके परिवार के साथ जो होता है वो आपकी आँखों को नम जरूर कर देगा जेल में उन्हें यातना देने से लेकर बारिश में पतनी संग 20 सड़क रास्ते पर धकेल दिये जाने पर ऐसी कई सारे इवेंट्स हैं जो की काफी जादा एमोशनल है फिल्म में माधवन के एक्टिंग को सदियों तक याद रखा जाएगा एक्टिंग की बात कहने इसी के साथ तो नमीरारन की पतनी मीरा के रोल में माधवन की हिट अमिल फिल्मों की साथी सिमरन है नाम भी पर जो गुजरी उ सिरसारे का कैमरा भारत सहित अमेरिका रूस स्कॉटलेंड फ्रांस की खुबसूरती के साथ साथ इस स्पेस इंजन की भवेता दर्शाने में कामयाब रहा है बैग्राउंड म्यूजिक और गाने कहानी का नुरूप है फिल्म उन सभी युवाओं को तो जरूर देखनी चाह सकता है आप इस मुवी को जब भी देखें ताब उसका रिव्यू या अपना कोई खास कमेंट मुझे अपने मेरे कमेंट स्क्षिन में जाके जरूर दें मेरे सुडियों फिलालत नहीं जय हैं जय भारत